फ्रेंड्स, मैन्युफैक्चरिंग प्रेमिसेस में जब हम कोई पार्ट प्रोड्यूस करते हैं, मैन्युफैक्चर करते हैं, तो उसमें कुछ टाइम होते हैं जो काफ़ी क्रिटिकल होते हैं। उन टाइम के ऊपर ही डिपेंड करता है कि हम प्रॉफिटेबल जा रहे हैं, अपने प्रोडक्ट अपने कस्टमर को सेटिस्फाई कर सकते हैं, जितनी उनकी रिक्वायरमेंट है उनको फुलफिल कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। अगर नहीं कर पा रहे हैं तो फिर हम उन, उन टाइम्स को सुधारना पड़ता है, उसमें मॉडिफिकेशन करके अपने प्रोसेस में चेंज करके उन टाइम को अचीव करना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं नरेश चौकसे और आज के वीडियो में हम चार इंपॉर्टेंट टाइम समझने वाले हैं, जो कि है cycle time, lead time, takt time और throughput time, और इनको विथ example और विथ formula हम समझने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले समझते हैं cycle time क्या होता है। किसी स्पेसिफिक टास्क को कंप्लीट करना या फिर फिनिश गुड प्रोड्यूस करना या कोई पार्ट प्रोड्यूस करने में जो टाइम लगता है वो उस प्रोडक्ट, प्रोसेस या फिर उस टास्क के लिए cycle time होता है। चलिए अब cycle time का एक formula देखते हैं, जो कि है total production time divided by available time. Means एक वर्किंग शिफ्ट में हमने जितने भी पार्ट प्रोड्यूस किए वो हमारा टोटल प्रोडक्शन हो गया। और अब अवेलेबल टाइम समझते हैं। जनरली इंडियन कल्चर में नाइन टू फाइव थर्टी की शिफ्ट होती है, मीन्स साढ़े आठ घंटे की शिफ्ट होती है। तब इस शिफ्ट में थर्टी मिनट्स का एक लंच भी हो गया और दो टी ब्रेक्स भी हो गए दस दस मिनट के। तो अब जो हमारे साढ़े आठ घंटे हैं उसमें से जब हम लंच ब्रेक और दोनों टी टाइम को माइनस करेंगे, मीन्स फिफ्टी मिनट्स माइनस करते हैं, तो हमारे पास जो अवेलेबल टाइम बचता है वो सात घंटे चालीस मिनट का बचता है। अभी सात घंटे चालीस मिनट को जब हम सेकंड्स में कन्वर्ट करेंगे, मीन्स सात घंटे चालीस minutes into sixty into sixty, means minute into second से कन्वर्ट करते हैं, तो ये आएगा हमारा सत्ताईस हज़ार छः सौ सेकंड, मतलब twenty seven thousand six hundred seconds हमारे पास अवेलेबल टाइम है एक वर्किंग शिफ्ट में। टोटल प्रोडक्शन टाइम, तो सॉरी टोटल प्रोड्यू पार्ट प्रोड्यूस करने के लिए अवेलेबल टाइम है। अगर मान के चलिए कि हम एक शिफ्ट में पैंतालीस सौ पार्ट्स को मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, फिनिश गुड प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो जो हमारा cycle time निकल के आता है वो आता है point one six second, means सोलह सेकंड में हम एक पार्ट को प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो ये हमारा उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए cycle time हो गया, मीन्स उस पर एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट या टास्क को हम सोलह सेकंड्स में कंप्लीट कर रहे हैं, तो ये उसका cycle time हुआ। चलिए अब नेक्स्ट टाइम देखते हैं, जो कि है टैक्ट टाइम। टैक टाइम जो होता है, टैक टाइम वो टाइम होता है जिसमें हम अवेलेबल टाइम में कस्टमर की डिमांड को फुलफिल करते हैं। मीन्स कस्टमर की जो डिमांड आई जिस प्रोडक्ट के लिए या पार्ट के लिए, उसको हम फुलफिल करते हैं। मीन्स यहाँ पे इसका जो formula आएगा वो available time divided by customer demand. अब अवेलेबल टाइम तो हमारे पास ऑलरेडी है सत्ताईस हज़ार छः सौ सेकेंड्स जो है। अब मान के चलिए कस्टमर डिमांड जो है हमारी तेरह सौ पार्ट्स की आई, मतलब थर्टीन हंड्रेड पीसेस उनको देना है। तो यहाँ पे जो हमारा टेक टाइम निकल के आता है वो हमारा इक्कीस सेकंड का आएगा। जो हमारे पास formula है available time divided by customer demand को हम फॉर्मुलेट करेंगे तो हमारा जो टेक टाइम निकल के आएगा वो हमारा इक्कीस सेकंड का आएगा। मीन्स इक्कीस सेकंड में हम एक पार्ट प्रोड्यूस करते हैं। तो फ्रेंड टेक टाइम में ना दो कंडीशंस भी बनती हैं, मतलब दो केसेस जनरेट होते हैं। अब उन केस को समझते हैं। अगर टेक टाइम cycle time से ज़्यादा है, means takt time is greater than Cycle time, जैसे कि आपको ऊपर भी समझ में आ रहा है, हमारा cycle time 16 सेकंड का था और टेक टाइम 21 सेकंड का है। मीन्स जो हमारा टेक टाइम यहाँ पर ज़्यादा है, तो यहाँ पे ओवर प्रोडक्शन होगा। मीन्स हमारे पास जो जो हम पार्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं उसके लिए तो 16 सेकंड में हम प्रोड्यूस कर ले रहे हैं, लेकिन Takt time हमारा 21 सेकंड का आ रहा है। मीन्स हमारे पास 5 सेकंड एडिशनल हमको पार्ट प्रोड्यूस करने में मिल रहा है ना, तो हमारे यहाँ पे ओवर प्रोडक्शन हो जाएगा, क्योंकि हमारा तो 16 सेकंड में ही प्रोड्यूस हो जाता है। तो हमको ओवर प्रोडक्शन के लिए जो कंडीशंस बनती हैं वो यहाँ पे हो रही है। तो इसके लिए या तो हम अपने कस्टमर को बोल सकते हैं कि सर हमारा सोलह सेकंड में ही पार्ट मैन्युफैक्चर हो जाता है, तो हमारे पास एडिशनल टाइम है, और या फिर हम एडिशनल पार्ट्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, या फिर हम इसके लिए दूसरे मल्टीपल कस्टमर्स ढूंढ सकते हैं जिनको कि सेम पार्ट लगता है। अब जो हमारी सेकंड कंडीशन बनती है वो है, जैसे कि यार मान के चलिए इन दोनों वैल्यूज़ को जो हमारे टेक टाइम और cycle time को इंटरचेंज करते हैं, मीन्स टेक टाइम हमारा 16 सेकंड हो गया और cycle time हमारा 21 सेकंड हो गया, तो यहाँ पे Takt time कम है cycle time से, तो यहाँ पे लेस प्रोडक्शन या अंडर प्रोडक्शन की कंडीशन जनरेट होती है। मीन्स हमारे पास 21 सेकंड में हम एक पार्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं, लेकिन हमारे पास सिर्फ 16 सेकंड ही है एक पार्ट प्रोड्यूस करने के लिए, ये टेक टाइम हुआ है ना, तो ये अंडर कंडीशन, अंडर प्रोडक्शन की कंडीशन जनरेट हो गई। तो यहाँ पे हमको प्लानिंग उसी के अकॉर्डिंगली प्लानिंग करनी पड़ेगी, क्योंकि हमारा cycle time ज़्यादा है और Takt time कम है। या तो हम अपने मैन्युफैक् या तो हम अपना वर्किंग शिफ्ट बढ़ा सकते हैं, या फिर अपने इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ा सकते हैं, या फिर उसके अकॉर्डिंगली प्लान करना है, या फिर उसको आउट काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स को आउटसोर्स करके अपने यहाँ असेंबली कर सकते हैं। इससे हम टेक टाइम और cycle time को मैच कर सकते हैं। चलिए अपना नेक्स्ट टाइम देखते हैं, जो कि है lead time. कस्टमर से ऑर्डर रिसीव होने से लेकर उसकी डिलीवरी तक का जो पीरियड होता है वो lead time होता है। मीन्स एक डेट, पर्टिकुलर डेट को हमको पीओ रिसीव हुआ, उस पीओ की डेट से जिस भी दिन हमने डिलीवरी किया, मतलब कस्टमर के डोर तक अपना मटेरियल पहुंचाया, वो जो इसके इसके बीच का जो पीरियड होता है, टाइम पीरियड होता है, वो ड्यूरेशन जो होता है वो हमारा lead time होता है। मान के चलिए कि एक अक्टूबर को हमको पीओ रिसीव हुआ और हमने 10 अक्टूबर को अपने प्रोडक्ट की डिलीवरी कस्टमर को दे दी, तो जो हमारा lead time हुआ वो हमारा 10 डेज़ का हुआ है ना। एक तारीख को पीओ रिसीव हुआ, 10 को डिलीवरी दे दी, तो हमारा lead time जो है वो 10 डेज़ का आया। अब throughput time देखते हैं। जिस दिन जिस दिन या जिस टाइम सॉरी जिस दिन हमको रॉ मटेरियल रिसीव हुआ अपने मैन्युफैक्चरिंग प्रेमिसेस में और जिस दिन हमने डिलीवरी की, रॉ मटेरियल रिसीव होने से लेकर डिलीवरी तक का जो शेड्यूल होता है, जो टाइम पीरियड होता है, वो हमारा throughput time होता है, है ना। मतलब जिस दिन मैन्युफैक् जो मैन्युफैक्चरिंग प्रेमिसेस में रॉ मटेरियल रिसीव हुआ उससे लेकर कस्टमर डोर तक डिलीवरी करना प्रोडक्ट की, वो हमारा throughput time हुआ। अब इसको एक example से देखते हैं, लास्ट example को ही मैच करते हैं। जैसे कि हमको एक अक्टूबर को तो पीओ रिसीव हुआ, लेकिन हमारे मैन्युफैक्चरिंग प्रेमिसेस में रॉ मटेरियल हमको तीन अक्टूबर को रिसीव हुआ, राइट। हमने डिलीवरी दस को कर दी, तो हमारा जो सात दिन का जो टाइम है, रॉ मटेरियल आने से डिलीवरी तक का जो सात दिन का टाइम है वो हमारा throughput time होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि आपने चारों टाइम को अच्छी तरह से समझा होगा और इसको आप अपने मैन्युफैक्चरिंग प्रेमिसेस में मैच भी करेंगे। हमने काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हैं manufacturing, fabrication, production, quality, supply chain पे, आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। मैं वीडियोस में भी उसके लिंक शेयर करूँगा।
अगर किसी नए टॉपिक पे आपको वीडियो जानना है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, हम उस टॉपिक पर वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। चैनल को लाइक कर चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you friends, thanks for watching.